नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। रुक करेंगे uttar pradesh की खबरों का। समाजवादी पार्टी ने अमेठी के जगदीशपुर विधानसभा क्षेत्र के प्रत्याशी रचना कोरी को लेकर पिछले काफी समय से जनसंपर्क कर रही विमलेश सरोज के समर्थकों में आक्रोश है। घोषित प्रत्याशी को लेकर जहां जगदीशपुर में रचना कोरी का विरोध प्रदर्शन किया, तो साथ ही विमलेश सरोज के समर्थन में नारे लगाए और उनके लगातार क्षेत्र में किए जा रहे जनसंपर्क को सफल बताया। इतना ही नहीं, समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव से विमलेश सरोज को प्रत्याशी बनाए जाने की मांग भी की है। तो सपा प्रत्याशी रचना कोरी का विरोध लगातार हो रहा है, लेकिन दूसरी तरफ उनके प्रत्याशी बनाए जाने की मांग भी तेज होती हुई नजर आ रही है। तो अमेठी में लगातार जो समर्थक हैं वो प्रदर्शन कर रहे हैं, वहीं विमलेश सरोज के समर्थक आक्रोशित नजर आ रहे हैं। दूसरी तरफ सरोज के समर्थन में नारे भी लगाए गए हैं और लगातार जो क्षेत्र में जनसंपर्क किया जा रहा है उसको सफल बनाने की कोशिश हो रही है। इतना ही नहीं, समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव से विमलेश सरोज को प्रत्याशी बनाए जाने की मांग भी काफी ज्यादा तेज हो रही है।
विरोध प्रदर्शन इसलिए हमारे क्षेत्र की जनमानस और जनता की आवाज़ है कि विमलेश सरोज विगत पाँच वर्षों से समाज की कार्य कर रही हैं। समाजवादी पार्टी को और समाजवादी पार्टी के सिद्धांतों को लेकर माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के और नेताजी के आदेशों को जन जन तक पहुंचाने का काम किया है। और इसके पूर्व विमलेश सरोज जी को टिकट मिला था और सीट समझौते में होने के कारण टिकट काट दिया गया। उसके बाद भी विमलेश सरोज ने जैसे आदेश हुआ नेताजी का, वैसे ही इन्होंने उस पार्टी कैंडिडेट को समर्थन के कार्य करना चालू किया। उसके बावजूद भी पाँच साल कार्य किया, टिकट कटने की इच्छा और कोई विरोध इन्होंने नहीं जताया।
और ये कि बिधूना कोतवाली क्षेत्र के नवीन बस्ती में लड़की ने लड़के से शादी करने से मना कर दिया। बता दें कि जयमाला के समय फोटो सेशन कराया जा रहा था कि तभी किसी बात को लेकर लड़के को गुस्सा आ गया और उसने अपनी जयमाला और पगड़ी फेंक दी, जिसको लेकर लड़की वाले हैरान रह गए। जिसके बाद लड़के की इस हरकत से नाराज लड़की ने शादी करने से मना कर दिया। वहीं इस मामले पर लड़के का कहना है कि खाना खाने के दौरान उसका जो नेग होता है वो मांगने पर नहीं दिया गया, जिस कारण उसने खाने से मना कर दिया और कोई बात नहीं थी।
सहारनपुर में गणतंत्र दिवस के मौके पर समारोह को संबोधित करते हुए शहीद आजम सरदार भगत सिंह के भतीजे और क्रांतिकारी कुलतार सिंह के बेटे किरणजीत सिंह ने कहा कि सैकड़ों साल की गुलामी के बाद लाखों जानें गंवाकर आज़ादी हासिल करना और भारत को गणतंत्र बनाना जितना कठिन था, उससे भी अधिक चुनौती भरा कार्य इसे अच्छे से संभालना और अपने पुरखों के बलिदानों की लाज रखना है, जो केवल राष्ट्रीय चरित्र की रक्षा करने से ही संभव है। वहीं मोक्षायतन योग संस्थान, नेशन बिल्डर्स एकेडमी और राष्ट्र वंदना मिशन की बेरीबाग में आयोजित गुरु भारत भूषण ने कहा कि गणतंत्र को केवल शुभकामना और बधाई दिवस ना बनाकर संकल्प दिवस के रूप में मनाना चाहिए। एकेडमी के प्राचार्य इष्ट शर्मा ने कहा कि धर्मनिरपेक्ष गणतंत्र को मजबूत बनाने की राह में सबसे बड़ी बाधा जाति और वर्गों में समाज को बांटना है। ऐसी स्वार्थ की राजनीति से देश को उभारना होगा। ये कार्य जिम्मेदार और देशभक्त नई पीढ़ी होकर कर सकती है। इससे पहले योग गुरु पद्मश्री स्वामी भारत भूषण और किरणजीत सिंह ने संयुक्त रूप से ध्वजारोहण किया। यूपी में विधानसभा चुनाव बेहद नजदीक है, ऐसे में आरोप प्रत्यारोप का दौर भी लगातार जारी है। वहीं सपा के राष्ट्रीय गायक धर्मेंद्र सोलंकी और सपा नेता केडी यादव से खास बातचीत की हमारे सहयोगी हिम्मत ने, सुनिए।
जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आ रहा है, चुनावी सरगर्मियां तेज हो रही है और रचनाकार और व्यंग्यकार अपनी अपनी रचनाओं के माध्यम से सरकार को ट्रोल कर रहे हैं और कुछ रचनाकार जो है सरकार के पक्ष में अपने अपनी रचनाएं पेश कर रहे हैं। हमारे साथ आज के राजनीतिक माहौल पर चर्चा करने के लिए uttar pradesh समाजवादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष, सांस्कृतिक प्रकोष्ठ के प्रदेश अध्यक्ष धर्मेंद्र सोलंकी जी मौजूद हैं और समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता के डी यादव जी मौजूद हैं। हम आज बात करेंगे कि रचनाओं के माध्यम से जिस तरह सरकार पर ट्रोल किया जा रहा है और अपने अपने जो है रचनाओं के माध्यम से शब्दों के तीर जो है चलाए जा रहे हैं, इस राजनीतिक माहौल को और गर्म किया जा रहा है। इन्हीं से जानते हैं, धर्मेंद्र सोलंकी जी हमारे साथ हैं। सबसे पहले हम इनसे जानते हैं कि आखिर ये ट्रोल जो चल रहा है, ये दौर जो चल रहा है, जो राजनीति के माहौल में और गर्माहट जो है रचनाओं से पैदा हो रही है, रचनाओं के जरिए जो माहौल गर्म हो रहा है राजनीतिक, उसको किस नज़र से देख रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले आपको धन्यवाद और आपके चैनल को बहुत बहुत शुभकामनाएं।
uttar pradesh में चुनाव का जो माहौल चल रहा है ये पूर्णतः रूप से समाजवादी पार्टी के पक्ष में लहर चल रही है और इस बार uttar pradesh में समाजवादी पार्टी की सरकार बनने जा रही है। कारण ये है कि कलाकार अपनी गीत गा रहा है कविता से, व्यंग से, अभी आपने कहा, तो आम जनमानस के साथ साथ कलाकार भी एक इंसान है और इस सरकार में सबसे ज़्यादा पीड़ित, दुखित आम लोगों के साथ साथ कला के वर्ग का कलाकार भी है। तो हम केवल अपनी निजी पीड़ा नहीं कह रहे हैं, uttar pradesh का जो ग्राउंड ये तैयार हुआ है, जो uttar pradesh में माहौल चल रहा है, जो आदरणीय अखिलेश यादव जी के पक्ष में जनता का वो सर्वे निकल करके आ रहा है, तो मैं प्रदेश अध्यक्ष हूँ समाजवादी सांस्कृतिक प्रकोष्ठ, और ये तय है जिस बात को मैं अभी एक नई गीत हमने गाया है कि जितना जोर लगा ले भाजपा, अरे जितना जोर लगा ले भाजपा, अब ना ये रुक पाएगी, साइकिल बढ़ती जाएगी, ये सरकार बनाएगी, साइकिल बढ़ती जाएगी, ये सरकार बनाएगी। फेल हो गई भारतीय जनता पार्टी कई मुद्दों पे, और हमने कहा है, हमारे नेता ने कहा है कि रोटी कपड़ा दवा पढ़ाई, रोटी कपड़ा दवा पढ़ाई, सब पाही दिलवाएगी, साइकिल बढ़ती जाएगी, ये सरकार बनाएगी, साइकिल बढ़ती जाएगी, ये सरकार बनाएगी। सर्व समाज के साथ धोखा किया है भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने, केवल एक वर्ग के लिए नहीं। आप बताओ, समाजवादी पार्टी के सरकार के कामों को पूरा पांच साल इन्होंने फीता काटा, अपना एक कोई नया काम इनके साथ नहीं रहा। सबसे ज्यादा नौकरियों में, और आप देख लो हमारे नौजवान पिछड़ी जात पे सबसे ज्यादा अगर हथौड़ा किसी का चला है, सबसे ज्यादा अगर कैंची किसी की चली है तो इस भारतीय जनता पार्टी की सरकार की चली है। नैतिकता के आधार पे, नैतिकता के आधार पे भारतीय जनता पार्टी जो वादा की थी अपने मैनिफेस्टो में, उसके हिसाब से भाजपा को वोट मांगने नहीं जाना चाहिए जनता के बीच में। और आप देखिए आदरणीय अखिलेश यादव जी के बारे में घोषणा पत्र में जो भी उन्होंने कहा था 2012 से 2017 तक सरकार रहते हुए ही आदरणीय अखिलेश यादव जी ने वो पूरा अपना मैनिफेस्टो, पूरा अपना घोषणा पत्र पूरा करके और जनता के सामने रखने का काम किया था। दुनिया का, देश का सबसे अच्छा हमने सड़कें बनवाई, देश के अंदर एक ऐसी ऐसी चीजें जो uttar pradesh के लोग केवल सोचते थे उसको धरातल पर आदरणीय अखिलेश यादव जी ने उतारने का काम किया था। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि आएगा जब नतीजा, आएगा जब नतीजा अखबार देख लेना, आएगा जब नतीजा अखबार देख लेना, इस बार साइकिल की रफ्तार देख लेना, इस बार साइकिल की रफ्तार देख लेना। और माहौल यही है, पूरब से पश्चिम तक आ रही आवाज है, कहता बुंदेलखंड सपा के साथ है। और हम तो कहते हैं कि कैसे चलाई जाती है, कैसे चलाई जाती है सरकार देख लेना, इस बार साइकिल की रफ्तार देख लेना, इस बार साइकिल की रफ्तार देख लेना।
तो ये सोलंकी जी थे जी जो साफ कह रहे हैं कि अब की बार साइकिल की रफ्तार देख लेना और आने वाले जो विधानसभा चुनाव हैं वो साइकिल की रफ्तार जो है सबसे तेज रहेगी। हम नेताओं का साफ तौर पे मानना है कि जो अखिलेश यादव के एजेंडे में जो जनहित की समस्याओं को लेकर जो मुद्दे उठाए जा रहे हैं चुनाव में, वो कार, का, हथियार के रूप में साबित होंगे और खुशहाली भरी सरकार जो है आगे इस विधानसभा में बनने जा रही है और जनता जो है समाजवादी पार्टी की सरकार बनाने जा रही है और अखिलेश यादव को मुख्यमंत्री के रूप में uttar pradesh की जनता एक बार फिर देखना चाहती है। कैमरा पर्सन मोहम्मद हुसैन और अशोक कुमार के साथ Hemant Singh, news world India, Gorakhpur.
और यहाँ रुक रहे हैं छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द लौटेंगे। बाजार शुक्ल विकास खंड के ग्राम प्रधान दारानगर इंद्रराज यादव की तरफ से 26 जनवरी की प्रदेशवासियों, क्षेत्रवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं। प्रदीप तिवारी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र अधीक्षक जगदीशपुर की तरफ से 26 जनवरी की हार्दिक शुभकामनाएं। सोनू यज्ञ सैनी जिला पंचायत सदस्य जगदीशपुर की तरफ से 26 जनवरी की शुभकामनाएं। श्रीमती आशा ग्राम प्रधान ग्राम पंचायत पचनेही विकास खंड बड़ोखर खुर्द जनपद बांदा की ओर से सभी प्रदेशवासियों व क्षेत्रवासियों गणतंत्र दिवस की ढेरों बधाई। Deepak Kumar Gupta, Shanti Gupta construction and real estate private limited, Chilla road, जनपद बांदा की ओर से सभी प्रदेशवासियों व क्षेत्रवासियों को गणतंत्र दिवस की ढेरों शुभकामनाएं। कमलेश प्रजापति सचिव ग्राम पंचायत तिंदवारा विकास खंड बड़ोखर खुर्द जनपद बांदा की ओर से प्रदेशवासियों जनपद वासियों को गणतंत्र दिवस की ढेरों शुभकामनाएं।
सभी क्षेत्रवासियों व ग्रामवासियों को 26 जनवरी गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। क्षेत्रवासियों से अपील करता हूं कि आने वाली 14 फरवरी को राष्ट्रहित में मतदान अवश्य करें, देश को मजबूत बनाएं। निवेदक आपका सेवक केपी सिंह राजपूत, ग्राम प्रधान ग्राम चतुरी नगला, ग्राम पंचायत खुकुनिया जोजो, विकास क्षेत्र सहसवान, जनपद बदायूं।
मैं अध्यक्ष नगर पंचायत उसावा धीरेन्द्र पाल गुप्ता आप सभी सम्मानित नगरवासियों एवं अपने क्षेत्रवासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं। आगामी चौदह फरवरी के लिए विधानसभा चुनाव में मतदान होना है। मैं आप सभी लोगों से अपील करता हूं कि आने वाली चौदह फरवरी को आप सभी लोग अपने अपने मत का शत प्रतिशत प्रयोग करें एवं निष्पक्ष चुनाव में अपनी सहभागिता करें। धन्यवाद।
नंदू कुशवाहा सचिव ग्राम पंचायत त्रिवेणी विकास खंड बड़ोखर खुर्द जनपद बांदा की ओर से प्रदेशवासियों व क्षेत्रवासियों को गणतंत्र दिवस की ढेरों शुभकामनाएं। श्रीमती पूर्वा ग्राम प्रधान ग्राम पंचायत त्रिवेणी विकास खंड बड़ोखर खुर्द जनपद बांदा की ओर से सभी प्रदेशवासियों व क्षेत्रवासियों को गणतंत्र दिवस की ढेरों बधाई। पुष्पांजलि पाठक सचिव ग्राम पंचायत लामा विकास खंड बड़ोखर को जनपद बांदा की ओर से सभी प्रदेश प्रदेशवासियों को ढेरों शुभकामनाएं। पुष्पांजलि पाठक सचिव ग्राम पंचायत पचनेही विकास खंड बड़ोखर खुर्द जनपद बांदा की ओर से प्रदेशवासियों व जनपदवासियों को गणतंत्र दिवस की ढेरों शुभकामनाएं। ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का बहुत स्वागत है। रुक करेंगे खबरों का। लखनऊ के थाना हसनगंज क्षेत्र में ई रिक्शा की टक्कर से छह साल के मासूम बच्चे की दर्दनाक मौत हो गई। बता दें कि टक्कर के कारण बच्चे उसका नीचे आ गया, जिसके कारण यह हादसा हुआ। वहीं हादसे का सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया। हादसे के बाद ई रिक्शा चालक मौके से फरार है। वहीं परिजनों की तहरीर पर मुकदमा दर्ज कर पुलिस आरोपी की तलाश में जुट गई है। समाजवादी पार्टी से बागी हुए पूर्व विधायक अजय यादव हाथी पर सवार हो गए हैं। पूर्व विधायक अजय यादव फूट फूट कर रोने लगे और रामगोपाल यादव पर जमकर निशाना साधा। अजय यादव ने रामगोपाल को खलनायक बताया है। आइए सुनते हैं आगे उन्होंने क्या कुछ कहा।
इस वक्त मैं मौजूद हूँ एटा की सियासी पिच पर, जिसको यादव का गढ़ कहा जाता है। लेकिन आज समाजवादी पार्टी ने एक ऐसा झटका, एटा का एक ऐसा चेहरा अपने पास से हटा लिया। मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं एक समाजवादी पार्टी के एक ऐसा चेहरा कि वो सत्ता ला सकते हैं और सत्ता को हरा भी सकते हैं। मैं सबसे पहले स्वागत करता हूं अजय यादव जी का। बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में।
धन्यवाद धन्यवाद आपका।
ऐसा क्या हुआ, क्या परिस्थितियां रहीं कि आज आपने समाजवादी पार्टी को एक बड़ा झटका दिया और आपने मायावती जी का दामन थामा?
समाजवादी पार्टी से मैं जिला पंचायत अध्यक्ष बना था तीन मरतबा।
और उसके बाद मुझे जो है हटा दिया गया ज़बरदस्ती, जबकि वोट मेरे पास ज़्यादा थे। एक खलनायक समाजवादी पार्टी का है, उसने
नेताजी, एक चर्चित आपका लफ्ज है कि खलनायक, कौन है वो खलनायक?
खलनायक जो है एटा, फिरोजाबाद और पूरे uttar pradesh के लोग जानते हैं।
जब जब इतना बड़ा नाम आ जाता है खलनायक, खलनायक, खलनायक मीडिया के माध्यम से, तो हमारे News World India के माध्यम से उस खलनायक का नाम भी करें, क्योंकि खलनायक तो फिल्म में संजय दत्त भी थे।
खलनायक सब एटा के लोग जानते हैं, फिरोजाबाद के लोग जानते हैं, फर्रुखाबाद के, बदायूं के और पूरा uttar pradesh जानता है। उसी खलनायक ने हमारे पास 22 वोट होते हुए जिला पंचायत अध्यक्ष का पद मुझसे छीन कर अपने रिश्तेदार को दिलवा दिया। उसी खलनायक ने मेरा टिकट नहीं होने दिया, मुझ में जो है टिकट नहीं होने दिया, कुछ नहीं, लेकिन कोई भी आदमी किसी के अगर पैर छुएगा, हाथ पैरों की तरफ बढ़ाएगा, तो ऐसा नहीं करना चाहिए था कि उसने मेरे हाथों में लात मार दी और भगा दिया कि जाइए यहाँ से, तुम्हें जो है टिकट नहीं दिया जाएगा, और जो कह दिया है उसको टिकट दे दिया है, जाइए लड़ाइए जाके चुनाव। तो ऐसा नहीं होता है। मैंने मान और सम्मान के लिए यहाँ के लोगों के लोगों ने कहा मुझसे कि अब चुनाव हर हालत में लड़ना है, तो मैंने फ़ोन जा रहे थे, यहाँ लोग बहुत इकट्ठे थे। जब मैं लौट के आया था लखनऊ से, बहुत सारे लोग इकट्ठे थे मेरे आवास पर, तो उन्होंने जो है यही कहा कि कुछ भी सही, इस अपमान का बदला लेंगे और चुनाव आपको लड़ना है। तो मैंने तय कर लिया कि अब चुनाव मैं लड़ूंगा।
अपमान को लेकर बात करें कि समाजवादी पार्टी कहती है कि हिंदू मुस्लिम की राजनीति नहीं, एकता की पार्टी है, लेकिन आप पार्टी के होकर आप बता रहे हैं आप पैर छूने के लिए झुके हो तो लात मार दी गई, तो क्या ये खोखला दावा है?
अब खोखला क्या कहिए इसको, जो है उनका घमंड है, उनमें जो घमंड है वो इस घमंड को जो है जनता ही चूर करेगी। वो सपने देख रहे हैं सरकार के। ये बात सही है कि भाजपा से लोग दुखी हैं, परेशान हैं, लेकिन विकल्प आदमी सोच रहा था, विकल्प जो है बसपा है, समाजवादी पार्टी अब विकल्प नहीं है। क्यों विकल्प नहीं है? कि उन्होंने टिकटें जो बांटी हैं वो गलत बांट दी हैं और उसी खलनायक के कहने से टिकट दी गई हैं, बहुत टिकटें दी गई हैं। नरेंद्र यादव जी, आपको मालूम होगा, फर्रुखाबाद के पाँच छः बार के एमएलए थे, मंत्री भी थे। वो जो है आस लगाए हुए थे कि टिकट मिलेगी, तो उनको टिकट नहीं दिया गया और अपमानित भी किया गया, बैठाए रखा और उसके बाद जो है कोई नेतृत्व उनसे मिला नहीं। इसी तरह से अब जो वहाँ से वो चुनाव लड़ रहे हैं, अब ये नहीं पता मुझे निर्दलीय लड़ रहे हैं, किस चुनाव क्या पर, किसी पार्टी से लड़ रहे हैं, लेकिन मैं निश्चित तौर पर वहाँ कह सकता हूँ नरेंद्र यादव भारी बहुमत के साथ वहाँ चुनाव जीतेंगे, क्योंकि वो पाँच बार से पाँच बार से विधायक थे और, और उनके, उनके घर में तेरह बरस से तेरह बार जो है विधायकी रही है। उनके फादर राजेंद्र सिंह बाबूजी, उनको सब जानते हैं, वो भी विधायक रहे। मेरे पिताजी दो बार यहाँ से एमएलए रहे, कौन सब पूरा जिला जानता है। हाथी के चुनाव से आरपीआई जब चली थी।
यानी माना जाता है कि पुराना नाता है हाथी से।
हाँ, क्यों नहीं है कोई बहुजन।
तो अब क्या लगता है कि आगे चढ़ना भी हाथी के ऊपर?
हाँ, हाथी पर ही चढ़ेंगे, उसमें क्या है, उसमें कोई दो राय नहीं है, हाथी पर ही, हाथी का।
क्या लगता है जो अपमान किया गया है जिस पार्टी से, उसके खिलाफ आप 104 सदर सीट से लड़ेंगे?
हाँ, सोच तो, सोचा तो यही है, जनता तो यही कह रही है कि लड़ना चाहिए।
तो ये तो तय तो बाद में होगा जब मतपेटियां खुलेंगी और नेता की किस्मत खुलेगी। अगर सोचा जाए कि नेताजी किस्मत आपकी मतपेटियां खुलने के बाद खुलती है तो क्या रहेगा एटा का विकास? आप एक बात कर रहे थे कि अलीगंज जो 106 विधानसभा है उसको लेकर, तो ऐसा क्या है कि आप बता रहे हैं कि ये 106 विधानसभा नहीं बनाना है? ऐसा क्या कुछ रहा है?
ये, ये जो है स्वतः आप भी जानते हैं, लेकिन मुझसे ही कहलवाना चाहते हो तो अलीगंज के इसी नेतृत्व के लोग जो अलीगंज में नेतृत्व कुछ दिनों किया है, आज भी जो है सौ दो से तीन सौ आदमी जेल में होगा झूठा। और कितने प्लॉटों पर कब्जा है, कितनी ज़मीनों पर कब्जा है, कितने लोग तिराहे तिराह करके रो रहे हैं, गलत तरीके से बेनामा करके और दीवानियों में हिलगा के गरीब आदमी चक्कर लगा लगा के परेशान हो जाता है। अगर जो है एक हज़ार रुपये की चीज़ है, सौ रुपये में फिर देने को मजबूर हो जाता है। लीगल है कहीं इलीगल है, क्या नहीं पता आपको जो है डेढ़ सौ बीघा ज़मीन जो है जीटी रोड पर घेरी गई, ये कौन नहीं जानता है? क्या नहीं पता है धान, धान मिल जो आसपुर चौराया है वहाँ पर करीब दो ढाई सौ तीन सौ बीघा ज़मीन है, वहाँ कितने के बैनामा हैं। लोग जो है पुराव के लोग, आसपुर के लोग और तिराहे तिराहे और रो रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, लेकिन कुछ कर नहीं पा रहे क्योंकि दबंग लोग हैं।
एक सवाल आपसे करना है कि समाजवादी पार्टी ने स्टार प्रचारक की लिस्ट घोषित करी है, उसमें आजम खां के परिवार का नाम नहीं, क्या कुछ लगता है?
आपको मालूम होगा यहाँ पर जो है समाजवादी पार्टी ने जहीर अहमद को प्रत्याशी बनाया था एटा जनपद में नगर पालिका का, और चुनाव जीत रहे थे जहीर, कोई रोकने वाला भी नहीं था। लेकिन वही लोग, उन्हीं लोग खलनायक के रिश्तेदारों ने षड्यंत्र करके और जहीर अहमद को चुनाव हरवाया। तो इनका कुछ नहीं पता है क्या करेंगे या क्या नहीं करेंगे। मुझे ज़्यादा कुछ नहीं कहने हुए आजम खां के साथ भी ठीक नहीं कर रही है समाजवादी पार्टी, जैसा कि उनका कद है उस हिसाब से समाजवादी पार्टी आजम खां के साथ ठीक नहीं कर रही है।
जैसे कि आखिरी सवाल आपसे कि चाचा भतीजे मिल चुके हैं, एक, एक, एक छोटा सा मुहावरा की बात करूं कि समाजवादी पार्टी की साइकिल में लग गई है चाबी और उसका खुल गया है ताला, क्या आपके जाने के बाद हो सकता है उनका यूपी में बोलबाला?
चाचा कहना चाहिए अब कुछ, अब कुछ नहीं, चाचा फंस चुके हैं चाचा, और चाचा जानते हैं अब जाएं तो जाएं कहाँ, चाचा बहुत परेशान हैं। कुछ कह के चाचाओं, चाचा को शांत किया गया था, अब चाचा का कद जो है बिल्कुल घटाया गया है। क्या चाचा की इतनी औकात थी कि मात्र जसवंत नगर उनको सीट दी गई, वो भी अपमानित करके। अपमानित किसने कराया चाचा को? उसी खलनायक ने अपमानित कराया है, ये कहना चाहता हूँ।
बहुत बहुत शुक्रिया इंडिया ये थे हमारे साथ एक समाजवादी एटा का ऐसा चेहरा जिसने आज वोल्ट आउट कर दिया, यानी मायावती का दामन थाम।
मथुरा में सपा प्रत्याशी से नाराज दिखे सपा लोकदल गठबंधन के कार्यकर्ता। मथुरा वृंदावन के विधायक प्रत्याशी के कार्यालय पर आयोजित मीटिंग में कार्यकर्ताओं ने नाराजगी जताई। सपा प्रत्याशी द्वारा सपा के स्थानीय कार्यकर्ताओं को उचित सम्मान न देने का आरोप लगाया। सपा प्रत्याशी देवेंद्र अग्रवाल के चुनाव कार्यालय मुकुंद रिसोर्ट पर कार्यकर्ताओं की मीटिंग का आज आयोजन हुआ। चुनाव कार्यालय पर हुई मीटिंग में महिला विंग की जिलाध्यक्ष ने प्रत्याशी पर उपेक्षा करने का आरोप लगाया। विधायक प्रत्याशी के साथ बाहर से आए लोगों द्वारा महिला विंग की कार्यकर्ताओं पर दो सौ रुपए देकर प्रचार करने का आरोप लगाया। आरोप चुनाव से पहले ही सपा लोकदल गठबंधन के कार्यकर्ताओं में दिख रही मायूसी अपने प्रत्याशियों को बता रहे हैं चौथे नंबर का कैंडिडेट। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।